नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, सरकार और किसानों के बीच तीन राउंड की बातचीत हो चुकी है और जब तक ये वीडियो आप लोगों के सामने आएगी शायद चौथे राउंड की बातचीत भी हो चुकी होगी। लेकिन कुल मिलाकर इस तीन राउंड की बातचीत में सरकार ने जिन नेताओं को भेजा है उनके रवैयों को देखकर लगता है कि वो किसी प्रकार का हल निकालने के मूड में नहीं है, क्योंकि पहली बातचीत में बातचीत करने आए मंत्रियों को मुद्दे ही नहीं पता थे। उसके बाद एक तरफ किसान नेताओं को बातचीत के लिए बुला लिया जाता है और दूसरी तरफ किसानों पर गोले बारूद दागे जा रहे हैं, सोशल मीडिया अकाउंट सस्पेंड किए जा रहे हैं। कुल मिलाकर समाधान निकालने के बजाय किसान आंदोलन को दबाने की कोशिश ज्यादा की जा रही है। खबरों के मुताबिक किसानों पर ऐसे ऐसे गोले बारूद इस्तेमाल किए जा रहे हैं जो युद्ध में प्रयोग किए जाते हैं। Pellets, gun, expired smoke bomb तक फेंके जा रहे हैं, जिसकी वजह से एक किसान की मृत्यु हो चुकी है और कई किसानों की आंखों की रोशनी तक चली गई है। दोस्तों, पिछले पांच दिनों से किसान सड़कों पर हैं और दिल्ली से 200 किलोमीटर दूर बैठे किसानों को रोकने के लिए पूरी दिल्ली के चारों तरफ बैरिकेडिंग कर दी गई है। इस बैरिकेडिंग की वजह से लंबे लंबे जाम लग रहे हैं और इस सरकारी बैरिकेडिंग की वजह से लगे जाम के कारण आम जनता किसानों पर सवाल दाग रही है कि आखिर ये किसान चाहते क्या हैं। आसान शब्दों में आप लोग जो महंगा आटा, दाल, दूध और सब्जी खरीद रहे हैं वो किसानों से कौड़ियों के भाव खरीदा जाता है और आपको महंगे भाव में मिलता है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इन सबको सस्ता करने के लिए जिस सब्सिडी का ढोल पीटा जाता है वो इन्हीं दलालों की जेब में चली जाती है। खैर, आइए जान लेते हैं कि ये किसान क्या चाहते हैं और क्यों सरकार उनकी फसल MSP पर खरीदने की गारंटी दे। दोस्तों, सबका कहना है कि किसानों को अपनी फसल बाजार में बेचनी चाहिए, सरकार ज्यादा पैसे देकर किसानों की फसल क्यों खरीदे। ऐसे तो हर कोई डिमांड करने लगेगा कि सरकार हमारा भी प्रोडक्ट खरीद ले क्योंकि उसकी मार्केट में कीमत कम है। दोस्तों, जब सरकार न्यूनतम मूल्य तय कर फसलों को खरीदने लगती है तो इससे बाजार में उस फसल की कीमत या उसका भाव बढ़ जाता है और यही वजह है कि सरकार किसानों को फसलों की उचित कीमत दिलाने के लिए MSP पर फसलें खरीदती है। अमेरिका की पेंसिल्वेनिया यूनिवर्सिटी की रिसर्च में भी यह साबित हुआ है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, यूनिवर्सिटी की तरफ से साल 2020 में पंजाब, उड़ीसा और बिहार समेत एक दर्जन से ज्यादा राज्यों में सर्वे किया गया था, जिसमें करीब दस हजार किसान शामिल हुए थे। इस रिसर्च में पाया गया था कि सरकारी एजेंसियों को फसल बेचने पर बिहार के किसानों को धान की कीमत में सोलह प्रतिशत, उड़ीसा के किसानों को सत्रह पॉइंट पांच प्रतिशत तक ज्यादा कीमत मिली है। दोस्तों, फूड एंड agriculture ऑर्गेनाइजेशन यानी एफ ए ओ की रिपोर्ट के मुताबिक दो हज़ार इक्कीस में देश में कुल फसल उत्पादन तीन सौ ग्यारह मिलियन मीट्रिक टन है, जबकि कुल स्टोरेज कैपेसिटी एक सौ पैंतालीस मिलियन मीट्रिक टन है, यानी एक सौ छियासठ मिलियन मीट्रिक टन फसल को रखने के लिए सही जगह ही नहीं है सरकार के पास और इसका अंजाम किसानों को भुगतना पड़ता है, क्योंकि अगर किसानों की फसल सरकार नहीं खरीदती है तो कोल्ड स्टोरेज के अभाव में फसल खराब हो जाएगी और फिर किसानों को कम कीमत पर अपनी फसल बेचनी पड़ेगी, जिसको प्राइवेट कंपनीज स्टोर करेंगे और जब मार्केट में उसकी कमी होने पर उसके भाव बढ़ेंगे तब वो आपको महंगे रेट में बेच दी जाएगी। दोस्तों, प्राइवेट कंपनी वाले तो अपने कोल्ड स्टोर से निकाल कर जब भी उस फसल का भाव तेज होता है उसको बेच देते हैं, लेकिन किसानों की फ़सल की उपज पर मौसम की पाबंदी लगी होती है। बाज़ार में किसी भी चीज़ की कीमत उसकी डिमांड और सप्लाई के हिसाब से तय होती है। अब मान लीजिए कोई कंपनी गाड़ी बनाती है, अगर गाड़ी की मांग बाज़ार में बढ़ जाती है तो कंपनी उसकी मांग के मुताबिक उस गाड़ी का प्रोडक्शन करती है और उसकी कीमत उसी हिसाब से घटाई या बढ़ाई जाती है। लेकिन किसानों के साथ ऐसा नहीं है। किसानों की फ़सल हमेशा एक तय साइकिल में होती है। गेहूँ की फ़सल की बुआई रबी के मौसम में होती है, यानी अक्टूबर से नवंबर के बीच होगी। ये फ़सल मार्च से अप्रैल के बीच तैयार हो जाती है और ऐसे में किसान एकदम से फ़सल लेकर मार्केट में पहुँच जाता है, जहाँ ज़्यादा क्वांटिटी होने के कारण फ़सल की कीमत कम हो जाती है। और इसी समय का फ़ायदा उठाकर व्यापारी और प्राइवेट कंपनीज़ फ़सल खरीदकर स्टॉक कर लेती हैं। और किसान के हाथ में लागत भी नहीं लग पाती। इसी तरह किसान अपनी फ़सल की कीमत को कंट्रोल नहीं कर पाता और सरकार के दखल की ज़रूरत पड़ती है। यहाँ समझने वाली बात यह है कि कमाई सरकार की नहीं, बल्कि इनडायरेक्टली उन बड़ी कंपनीज़ को फ़ायदा पहुँचाया जा रहा है जो आगे चलकर इलेक्शन में सरकार को फाइनेंस करती हैं। नहीं तो सरकार भी बड़ी संख्या में कोल्ड स्टोरेज बनाकर किसानों को उपलब्ध करा सकती है, उनको दे सकती है, ताकि किसान भी सही समय पर अपनी फ़सल को बेच सके और दो पैसे कमा सके। दोस्तों, ये बात किसी से छिपी नहीं है कि किसानों के पास पूंजी की हर समय कमी रहती है। भारतीय किसानों की प्रति परिवार औसत मासिक आय करीब दस हज़ार रुपए के आसपास है। ज़्यादातर किसानों के पास एक फ़सल की बुआई के बाद पूंजी नहीं होती और इसी वजह से फ़सल काटने के बाद दूसरी फ़सल की बुआई करने से पहले किसान कम दामों में भी फ़सल बेचने को मजबूर हो जाते हैं। सरकार अगर MSP पर फ़सल खरीदती है तो इससे किसानों के पास पूंजी की कमी दूर हो सकती है। अब तक आप समझ गए होंगे कि किसानों के लिए MSP यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस का होना कितना ज़रूरी है। अब बात आती है सब्सिडी की। दोस्तों, अमेरिका अपने किसानों की आय बढ़ाने के लिए हर किसान को सालाना बयालीस लाख रुपए से ज़्यादा की सब्सिडी देता है। और भारतीय किसानों को सालाना सिर्फ़ पंद्रह हज़ार रुपए की सब्सिडी मिलती है, जबकि भारत एक कृषि प्रधान देश है। जब बाज़ार में फ़सलों की कीमतें गिर जाती हैं तो सरकार कृषि सब्सिडी के ज़रिए फ़सलें खरीदती है, जिससे किसानों को आय की गारंटी मिलती है। अब यहाँ पर एक सबसे ज़रूरी प्रश्न उठता है कि क्या सरकार के फ़सल खरीदने से बाज़ार में किसानों की फ़सल की कीमत कंट्रोल होती है? इसका उत्तर है हाँ। अगर किसी देश में MSP लागू नहीं होता है तो बिजनेसमैन बाज़ार के हिसाब से फ़सल की कीमत तय करते हैं। उन्हें इससे कोई लेना देना नहीं होता, कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि किसानों को फ़सलों के उत्पादन में कितनी पूंजी लगी है उनकी। वो सिर्फ़ ये देखते हैं कि अच्छी क्वालिटी की फ़सल सस्ते दामों में उन्हें कहाँ मिलेगी और कैसे मिलेगी। ऐसे में जब सरकार किसी राज्य में न्यूनतम समर्थन मूल्य में किसानों से फ़सलें खरीदती हैं तो उस राज्य के व्यापारी भी न्यूनतम समर्थन मूल्य पर फ़सल खरीदने के लिए बाध्य हो जाते हैं और किसानों को फ़सल की सही कीमत मिल जाती है। दोस्तों, यहाँ एक बात समझ लीजिए, MSP कृषि उपज का न्यूनतम मूल्य है जो किसानों को उनकी फ़सल पर मिलता है, फिर भले ही बाज़ार में उस फ़सल का बेशक उसकी कीमत कम हो। और ऐसा इसलिए किया गया है ताकि बाज़ार में फ़सलों की कीमतों में होने वाले उतार चढ़ाव का असर किसानों के ऊपर ना पड़े और उन्हें न्यूनतम कीमत मिलती रहे। सरकार हर फ़सल के सीज़न से पहले सी यानी commission for agriculture cost and prices की सिफारिश पर MSP तय करती है और अगर किसी फ़सल की बम्पर पैदावार हुई है तो उसकी बाज़ार में कीमत कम होती है, तब MSP उसके लिए फिक्स एश्योर्ड प्राइस का काम करती है। MSP एक तरह से कीमतों में गिरावट पर किसानों को बचाने वाली बीमा पॉलिसी की तरह काम करती है। साल 1950 और 1960 के दशक की बात है, उस वक्त किसान बेहद परेशान थे। किसी फ़सल का बम्पर उत्पादन हो जाता था तो उन्हें उसकी अच्छी कीमत नहीं मिल पाती थी। इस वजह से किसान आंदोलन करने लगे थे क्योंकि लागत तक निकालनी मुश्किल हो गई थी। ऐसे में फ़ूड मैनेजमेंट एक बड़ा संकट बन गया था और किसानों के आंदोलन पर सरकार का कंट्रोल नहीं रहा था। इसी समस्या के निवारण के लिए साल 1964 में एल के झा के नेतृत्व में फ़ूड ग्रेन्स प्राइस कमेटी बनाई गई। झा कमेटी के सुझाव पर ही 1965 में भारतीय खाद्य निगम यानी एफसीआई की स्थापना हुई और agriculture प्राइसेस कमीशन यानी एपीसी भी बना। इन दोनों संस्थाओं का काम देश में खाद्य सुरक्षा को लेकर कानून बनाने में मदद करना था। वहीं एफसीआई वो एजेंसी है जो MSP पर फ़सलें खरीदती है और उस फ़सल को अपने गोदामों में स्टोर करती है, ताकि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम यानी पीडीएस के ज़रिए जनता तक फ़सल को रियायती दरों पर पहुँचाया जा सके। दोस्तों, पीडीएस के तहत देश भर में करीब पांच लाख उचित मूल्य की दुकानें हैं, जहाँ से लोगों को रियायती दरों पर गेहूँ और दाल चावल जैसी फ़सलों को बांटा जाता है। एपीसी का नाम उन्नीस में बदलकर सीएपीसी कर दिया गया। आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि सीएपीसी कृषि वस्तुओं की कीमतों को तय करने की नीति बनाने में सरकार की मदद करती है। अब बात आती है कि अगर स्वामीनाथन आयोग के फॉर्मूले से MSP लागू किया जाए तो सरकार पर कितना बोझ पड़ेगा। दोस्तों, CRISIL market intelligence and analytics के रिसर्च डायरेक्टर भूषण शर्मा की माने तो अगर सरकार MSP वाली सभी 23 फ़सलों का पूरा उत्पादन खरीद लेती है तो सरकारी खजाने पर इसका गहरा प्रभाव होगा। मान लें कि सरकार केवल मंडियों से उन्हीं फ़सलों को खरीदेगी जिनकी खरीद MSP के नीचे होती है, तो भी सरकार को वित्तीय वर्ष 2023 के लिए लगभग 6 लाख करोड़ रुपए की आवश्यकता होगी। यहाँ एजेंसी के रिसर्च में MSP वाली 23 में से 16 फ़सलों को ही शामिल किया गया है और ये वो फ़सलें हैं जिनकी कुल उत्पादन में 90 प्रतिशत हिस्सेदारी है। अगर MSP की गारंटी को लागू किया जाता है तो हो सकता है सरकार को किसी एक बजट में कटौती करनी पड़े या फिर सरकार को टैक्स और ज़्यादा बढ़ाना पड़ेगा। यही कारण है कि सरकार इसे लागू करने से बच रही है। वहीं दूसरी तरफ़ इकोनॉमिस्ट प्रोफेसर अरुण कुमार के मुताबिक ये सिर्फ़ अफवाह है और डराने वाली बात है। 2024 में देश का कुल बजट सैंतालीस लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा रहा है। इसमें कृषि बजट सिर्फ़ 1.27 लाख करोड़ है। अगर MSP के लिए 2 लाख करोड़ तक अतिरिक्त पैसा भी लगाया जाता है तो सरकार को नहीं हिचकना चाहिए। सरकार किसानों से सारी फ़सल नहीं खरीद सकती। MSP लागू होने पर सरकार को सिर्फ़ वही फ़सल खरीदनी होगी जिसकी कीमत बाज़ार में MSP से कम मिल रही है। अगर सरकार 10 प्रतिशत फ़सल भी किसानों के पास से खरीदती है तो मार्केट में अचानक इनकी कमी हो जाएगी और बाज़ार में फ़सल की कीमत बढ़ जाएगी। सरकार को इस पर ज़्यादा से ज़्यादा 1.8 जीरो लाख करोड़ रुपए खर्च करना होगा। 10 लाख करोड़ रुपए खर्च होने की बात गलत है। वहीं कृषि वैज्ञानिक देवेंद्र शर्मा के मुताबिक MSP लागू होने से कृषि से जुड़ी 50 प्रतिशत आबादी को फायदा मिलेगा। 2016 में सरकार ने सातवां वेतन आयोग लागू किया तो 4.80 लाख करोड़ रुपए खर्च हुए थे, जिसका सिर्फ 4-5 प्रतिशत आबादी को फायदा हुआ था। दोस्तों, सरकार अभी चावल और गेहूं की सरप्लस यानी जरूरत से ज्यादा खरीदारी कर रही है। नवंबर 2023 में सरकारी गोदाम एफसीआई में चावल का स्टॉक 7.5 मिलियन टन होना चाहिए था, जबकि इस वक्त एफसीआई में 40 मिलियन टन है, मतलब जरूरत से पांच गुना ज्यादा चावल का स्टॉक है भारत में। अगर सभी फसलों पर MSP लागू किया होता तो किसान चावल और गेहूं की बजाय दूसरे फसलों पर भी शिफ्ट करते। दोस्तों, यहां पर समझने वाली बात है कि अगर सभी फसलों पर MSP लागू होता है तो किसान चावल और गेहूं की बजाय दूसरी फसलों पर शिफ्ट करेंगे। इससे एफसीआई में तिलहन और दलहन की कमी दूर होगी, चावल और गेहूं का भी सरप्लस कम होगा। सरकार अभी करीब डेढ़ लाख करोड़ रुपए तक इस अतिरिक्त फसल की खरीदारी में खर्च करती है, लेकिन MSP लागू होने के बाद इतने ही पैसे में दूसरी फसल को सरकार MSP कीमत पर खरीद सकेगी और इसीलिए किसान 2004 के स्वामीनाथन कमीशन की सिफारिश के मुताबिक फसलों की कीमत चाह रहे हैं। अब बात आती है कि MSP लागू होने से देश को क्या फायदा होगा। तो दोस्तों, अभी देश में जिन फसलों पर MSP मिलता है, किसान सिर्फ उन्हीं फसलों को उगाते हैं। अगर सारी फसलों पर MSP लागू हुआ तो जिन राज्यों में पानी की कमी है, जैसे पंजाब में धान और महाराष्ट्र में गन्ना की बुआई कम होगी और इन जगहों पर किसान तिलहन और दलहन उगाने लगेंगे। इससे एक तो दालों की कीमतें कम होंगी और दूसरा जल स्तर नीचे जाने से बचेगा। ये एनवायरमेंट के लिए भी बहुत अच्छा है। अगर देश भर में MSP लागू हुआ तो किसान दलहन और तिलहन की उपज करेंगे। इससे ये फसल दूसरे देशों से आयात नहीं करनी पड़ेंगी और जनता को सस्ते रेट में उपलब्ध होंगी। दोस्तों, अगर MSP लागू हुआ तो किसानों की आय बढ़ेगी और इसके साथ ही उनके खरीदने की क्षमता भी बढ़ेगी। हालांकि थोड़ी महंगाई जरूर होगी, लेकिन सरकार के पास सब्सिडी पर खर्च होने वाला दो लाख करोड़ रुपए भी बचेगा और सरकार इस पैसे को बिजली, शिक्षा और स्वास्थ्य पर खर्च कर सकती है, अगर इसे करप्शन की भेंट चढ़ने से बचा लिया जाए तो। MSP लागू होता है तो देश के ज्यादातर खेती से जुड़े लोगों की इनकम बढ़ेगी। इससे वो फल, साग सब्जी पर पैसा खर्च कर पाएंगे, जिसके कारण कुपोषण घटेगा। दोस्तों, इलेक्शन में लाखों करोड़ रुपए खर्च कर दिए जाते हैं, नेता से लेकर अफसर तक पैसे में सड़ रहे हैं। जिनको छेड़कर देख लो, दो पांच सौ करोड़ रुपए काला धन झड़ के नीचे गिर जाता है। दोस्तों, देश पर बोझ किसानों को MSP की गारंटी देने से नहीं, बल्कि करप्शन की भेंट चढ़ने वाले पैसे की वजह से पड़ रहा है। बैंकों में जमा आम आदमी के पैसे को सरकार के साथ मिलकर बड़े बिजनेसमैन लूट रहे हैं, लेकिन उन पर कोई उंगली उठाने की हिम्मत नहीं करता। बस किसान अपना हक मांग ले तो वो देशद्रोही हो जाते हैं। ऐसा क्यों भाई? आप खुद विचार करके देखिए और कमेंट करके बताइए कि हर साल कितना पैसा लूटा जाता है देश की जनता का बड़े कारोबारियों द्वारा। नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। नमस्कार।